आप लोग कैसे हैं उमीद है कि आप लोग अच्छे होंगे मैं भी बहुत अच्छी हूँ वेलकम बैक टू माई न्यू डेली रूटिन व्लॉक्स आज का व्लॉक्स आप लोग बिल्कुल भी इसकिप मत करिएगा बहुत मज़ेदार होने वाला है आज हम लोग जा रहे हैं अपने घर के पास एक नए रिश्टोरेंट खुला है तो हम लोग अपनी फैमली के साथ मैं जा रही हूँ मैं जब से जौनपूर आई हूँ तब से मैं सोच रही थी मैं किसी दिन जाओंगे जाओंगे अब जाने का वक्त भी आ गया तो मैंने सोचा क्यों ना आज मैं जाओंगे और आप लोगों को भी दिख लाओं कि वो रिश्टोरेंट है कैसा तो चलिए आप लोग भी मेरे सा हाई गाईज हम लोग आए हैं जेल और इस वीडियो को स्किंप मत खेंगा लास्ट पेशेंस के साथ पूरी वीडियो लखेगा और वीडियो को लाइप खेंगा और जादर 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 शेयर करेंगे हम लोग आ चुके हैं जेल रिश्टोरेंट हमारे घर से बहुत कम दूरी पर है हम लोग चल कर पैदल भी आ सकते हैं लेकिन बच्चों की विज़ा से रिक्षे से आए हैं तो आप लोग भी अब हम लोगों के साथ अंदर चलिए और देखिए सलवा युसरा नवाल कि कुछ नजर आ रही है क्योंकि अब देखिए बच्चों की पसंद का समान हम लोगों को लेना पड़ेगा खाने के लिए यूदि हम लोगों को इतना ज़्यादा कुछ खानाने और देखिए अभी हम लोगों ने देखा यहां श्यावर्मा कभी स्टार लग चुटार घुका है बहुत करीब और इधर जो दिख रहा है ये पूरा नदी किनारे का है ये रेस्टोरेंट बुलकुल नदी के इस साइड में और ये देखें नदी का किनारा है और शाम का मनज़त इतना फुश्चुरत है अब हम लोग भी इंट्री कर लिए और देखें नाम तो है जेल पसंद है लेकिन देखें क्या आडर हो रहा है अब आडर होके आ रहा है तो आप लोग भी हम लोगों के साथ इंज्वाए करिए देखिए देखिए वाह यह रेस्टोरेंट देखने में बहुत ही अच्छा है जितना बाहर से देखने में अच्छा अंदर से तो और भी अच्छा लग रहा है यह ऊपर के पोर्शन में हम लोग आए हैं जहां पर फास्ट फूड वगएरा है जहां पर हम लोग ब्रंच कर सकते हैं और लंच और डिनर के लिए नीचे पूरा एरिया है तो देखिए हर चीजों को बहुत अच्छे से बनाया गया और नाम के हिसाब से इसमें अलग-अलग जेल की तरह पार्टिशन बने हुए और बच्चे अब इंज्वाए कर दो अब यह जब अब आप लोग आएव देखे कितना अचल और अच्छा मां की कि चैनिक वोजोग दो इसमें इसमें अजल्स पीशल सैंवेच मसालत चैनली यह जब बहुत आप लोग आई विजित करिये तो सांद बीश जरूर घांट पाइए अभी आड़र आने में टाइम था तब तक हम लोगों ने वेटर से बाते की तो उन लोगों ने बताया कि इस रेश्टोरेंट का नाम जेल क्यों रखा गया तो आप लोग भी सुनी और रेश्टोरेंट के पीछे का नजारा देखे गुमती नदी का किनारा ये वियू कितना प्यारा लग रहा है आप है है प्रस्टोरोग्स बढ़र कि दॉल राइब क्रफ़सरह ंतास वाल वाल प्यात् Eliot इस बार जोनपूर जब से मैं आई थी मैं पहली बार कोई रेस्टुरेंट में आई हूं क्यूंकि अप्पी की वज़ा से हम लोगों का निकलना बिल्कुल भी नहीं हो पारा था लेकिन ये घर के इतने करीब में था तो हम लोगों ने सोचा कि पहली बार इसमें भी जाते हैं अभी तक मैं इसमें आई नहीं थी और इसका भी फूट टेस्ट करते हैं सब कुछ कैसा है तो बहुत यमी और मज़िदार यहां का फूट सब लोगों ने कॉफी इंज्वाई गिया गाइज चिली पटेटो का टेस्ट बहुत अच्छा है ग्राइज देखे इतना टेश्टी चावर माई है अब खाई का पता चलेकर देखनी वें तो बहुत टेस्टी लग रहा है अच्छा है अलिया ने तो बता दिए कि बहुत अच्छा है अब मैं भी टेस्ट करके देखी जैस देखें ये कौन सा पिज़ा था अलिया कि मार्गरेटिया बहुत टेश्टी पिज़ा है हर चीज में टेश्ट है आप लोग अगर जॉनपूर आईए कहीं से भी आप लोग जरूर और जरूर जेल में विजिट करिए तुम तो आईशा ने ओडर किया है और आईशा ही कि में आईशा की वज़ा से आज हम लोग आए गया क्योंकि हमारी आशा को बहुत शोगता जेल में आने का जेल की टोपी लगाया कर आशा लीजिए आप क्या कहना चाहिए देखने में कैसी है ममा मुझे आईश क्रीम आईश देखें नवाल बड़े शोग से सलवा और नवाल खा रहे ही मेरी नवाल को बहुत अच्छा लगता है रिश्टरेंट जाना नवाल और आईशा के लिए ही तो आज आलियर लेकर आईए इन लोगों को यूसरा सबसे काहिदे से खाती है एक दम श्यूक से चुप चाप से यूसरा यूसरा टेश्टी है एक होट कॉफी कर दो यह मेरी भावी का एक नया आडर चालोगे हाट कॉफी का इस मौसम में खेर गाइस कौन नहीं हाट कॉफी पीगा आप देखिए मौसम को कितना अच्छा लग रहा है जेल इसको बनाने में बहुत अच्छा सा दिमाग लगा लगी अगर देने माल भी हैं अगर अगर राइट सेंविश पीज़े सेंविश असा लग रहा है वो है ब्रेट पीजा क्यों यह मंग वाई हो वही पीजा खाई हो फिर ब्रेट पीजा मंगा लिए अच्छा गालिक ब्रेट मंगा लिए होती है यह यह देखिए इसको वाह वाह गाईज वाह यहां लगा है जाइज आशा देखिए बड़े शोख है तो नहीं तो लेकिन मैं आ गई और लालेश में खाय जा रही हूं आप लेवर नहीं है अमेरि इतना सब कुछ खाने के बाद हसम करने बहुत स्प्राइट इसके लिए हम लोगों ने लिया इस प्राइट ओन नो यह बच्चों की नहीं है यह बड़ों की इस प्राइट बच्च आए इस रेस्ट्रेंट को कितना अच्छा खुप्शूर्ती से बनाया गया है सब कुछ खा के इतना इंज्वाय करके हम लोगों को लाश्क में बारी आ गई माउट फ्रेश्टनर की माउट फ्रेश्टनर की आते ही सबसे दादा खुश हो गया बच्चे बड़े तो खुश हुए और खूब सारी मिस्ट्री बच्चों को मिस्ट्री इतनी यूसरा को अब यसे भी मैं कहीं भी जाती हूं लेकर भी आती हूं लेकिन मैं इस बार लेकर नहीं आई थी तो लोगों ने खूब को देखे, कितना अच्छा बनाया है, मुझे तो बहुत अच्छा लगा, komen में आप लोग जरूर बताईएगा, आप लोगों को यह restaurant कैसा लगा, और आप लोग अगर यही पास के, तो आप लोग भी गए होगे, आप लोगों को पताई होगा, और कहीं दूर से आप लोग आ रहे हैं तो जरूर विजिट करिएगा ये रोश्टरेंट सिपा में हैं सिपा से जैसे आप नहपुल पर आएंगे तो आपको वहीं मिल जाएगा देखी खापी कर घूम टैल कर सब कुछ देख कर खूब इंज्वाय करके अब हम लोग घर की तरफ रवाना हो गएं और देखिए आ गए रिक्षे के लिए ऐसे हम लोग पैदल ही जा सकते हैं सामने सही हम लोगों का घर है लेकिन बच्चों की वज़ा से हम लोगों ने रिक्षे किया और घर के लिए निकल गए आज का ये व्लॉग मेरा कैसा लगा कॉमेंट में जरूर बताईएगा अच्छा लगा हो तो लाइक करिएगा शेयर करिएगा चैनल को सब्सक्राइब करिएगा फिर मिलूँगी कोई मज़ेदार से डेली रूटीन व्लॉग के साथ तब तक के लिए मुझे दुआओं में याद रखिएगा अल्लाहाफीज